गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से smart classes of nursing में। आज का हमारा टॉपिक मलेरियल ड्रग्स। आज हम मलेरियल ड्रग्स के बारे में बात करेंगे। First I want to say that you subscribe this channel smart classes of nursing. Please ज़्यादा से ज़्यादा smart classes of nursing को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा न्यू अपडेट आप तक पहुंच सके। आज की हमारी क्लास मलेरियल ड्रग्स के बारे में होगी, जिसके मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू भी हम इसी क्लास में, अ, डिस्क्राइब करेंगे। तो चलिए आज की हमारी क्लास स्टार्ट करते हैं। ये जो मलेरियल कंट्रोल सिंबल होता है, जो एक एनाफिलीज, जो फीमेल एनाफिलीज जो मॉस्किटो होता है, उसको क्रॉस के चिन्ह के द्वारा यानी कि उसको इनहिबिट किया जाता है हमारी कम्युनिटी समुदाय के द्वारा कि ये स्प्रेड ना हो और हमारी कम्युनिटी को हार्मफुल नहीं पहुंचाए। नेक्स्ट है जो मलेरिया, हम बात करते हैं मलेरिया के बारे में। Causative agent Plasmodium. Causative agent जो होता है मलेरिया का वो होता है Plasmodium. Vector female Anopheles mosquito, vector female Anopheles mosquito. Host, जो होस्ट होता है होस्ट फीमेल एनाफिलीज जो एक डायरेक्ट होस्ट होता है एंड इनडायरेक्ट होस्ट के रूप में जाना जाता है ह्यूमन। जो ह्यूमन होता है वह इनडायरेक्ट होस्ट कहलाता है इन मलेरियल डिजीज में। जो होस्ट होता है जिसमें, अ, एनाफिलीज जो मच्छर होता है वो डायरेक्ट अटैच होता है, यानी उसकी बॉडी में डायरेक्टली अटैच होता है, या फिर हम कह सकते हैं डायरेक्ट कांटेक्ट रखता है इन फे-, फीमेल एनाफिलीज में। अब बात करते हैं हम जो मॉस्किटो या जो मलेरियल साइकिल होती है, मलेरियल साइकिल, मलेरिया की जो साइकिल होती है उसके बारे में हम बात करते हैं। फर्स्ट देखिए, जो मॉस्किटो होता है मादा एनाफिलीज बाइट करता है हमारी ह्यूमन बॉडी को। ह्यूमन बॉडी को बाइट करने के बाद जो स्पोरोजोइट्स होते हैं वो डायरेक्ट ब्लड में जाकर के within thirty minute, within thirty minute में पहुंच जाते हैं लीवर के पास, यानी लीवर हेपेटोसेल्स में पहुंच जाने के बाद वो हेपेटोसेल पर अपना स्थायित्व या जिसे कह सकते हैं हम अपना कार्य करने की जो क्षमता होती है, वायरुलेंस या जो पैथोजेनेसिटी की कंडीशन होती है, वो डायरेक्ट अपने हेपेटोसाइट पर प्रदर्शित करते हैं। डायरेक्ट स्पेरोजोइड्स कनेक्ट होते हैं, अटैच होते हैं हेपेटो सेल के द्वारा। नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे ही स्पेरोजोइड्स जैसे ही स्पेरोजोइड्स लीवर के लीवर सेल के पास आ, आने के बाद अपने में ग्रोथ करते हैं और ग्रोथ करने के बाद growth more than ten thousand more than ten thousand growth more than ten thousand से अधिक होने के बाद जो लीवर सेल होती है, हेपेटो जो सेल होती है, लीवर सेल, लीवर सेल क्या करती है, अपने में स्प्रूट आउट करती है, यानी कि फ्रैक्शन या जिसे हम कह सकते हैं रप्चर। हेपेटो सेल का रप्चर होता है। रप्चर होने से क्या होता है कि जो स्पोरोजोइट्स होते हैं, स्पोरोजोइट्स कन्वर्ट होते हैं मेट्रोजोइट्स में, या जिसे हम कह सकते हैं मीरोजोइट्स। स्पोरोजोइट्स स्पोरोजोइट्स कन्वर्ट होते हैं मीरोजोइट्स में, और ये जो मीरोजोइट्स होते हैं ये मीरोजोइट्स वीक होते हैं, weakly merozoites. Totally merozoites are not expel from the liver, यानी जो भी मीरोजोइट्स होते हैं वो टोटली लीवर से एक्सपेल आउट नहीं होते हैं। कुछ मीरोजोइट्स होते हैं वो लीवर में ही संचलित हो जाते हैं, जिन्हें कहते हैं हम हिप्नोजोइट्स, जिन्हें हम हिप्नोजोइट्स का नाम देते हैं, हिप्नोजोइट्स। बाकी जो मीरोजोइट्स होते हैं वो डायरेक्टली ब्लड सेल्स में, डायरेक्टली ब्लड सेल में एक्सपेल आउट कर दिए जाते हैं, जिससे ये मीरोजोइट्स जाकर के अपनी target site RBC, target site RBC पर जाकर अपना रोल एक्शन अदा करते हैं, जिससे क्या होता है कि जो मीरोजोइट्स होते हैं वो फिर से ग्रोथ करते हैं, फिर से उनमें जो पोषण की जो क्षमता होती है, पोषण लेने की जो क्षमता होती है, वो अपनी ग्रोथ करते हैं। और आरबीसी में भी, आरबीसी में भी ये टेन थाउजेंड से ऊपर, यानी मोर देन टेन थाउजेंड अपनी नंबर में इंक्रीजमेंट करते हैं, जिससे क्या होता है कि जो आरबीसी होती है वह पुनः रप्चर होती है। आरबीसी पुनः रप्चर होने के बाद जो फर्स्ट साइन सिम्टम आते हैं, फर्स्ट साइन सिम्टम आते हैं वो इसी कंडीशन में क्रिएट होते हैं, यानी कि मलेरिया के जो फर्स्ट साइन सिम्टम अकर्स होते हैं आरबीसी के रप्चर होने के बाद ही हमें दिखाई देते हैं, जैसे कि शिवरिंग या फीवर, कोल्ड, जो भी इनकी थ्री स्टेज होती हैं वह हमें अकर्स या दिखाई देती है जब आरबीसी का रप्चर होता है। रप्चर होने के बाद, सॉरी एक मिनट, रप्चर होने के बाद जो मीरोजोइट्स होते हैं वो ट्रोफोजोइट में कन्वर्ट होते हैं, यानी कि अपना एक कुंडली नुमा संरचना बनाते हैं, जिससे क्या होता है कि मीरोजोइट्स एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा ये बनाते हैं गैमेटोसाइट। और हमारे ब्लड में गैमेटोसाइट बनने के बाद जब जैसे ही नेक्स्ट टाइम कोई भी मॉस्क्यूटो हमें बाइट करता है तो गैमेटोसाइट को पिकअप कर लेता है। गैमेटोसाइट को पिकअप करने के बाद इसमें होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो ह्यूमन बॉडी में न होकर के मॉस्क्यूटो जो होता है मॉस्क्यूटो में होता है ऐसा ओ सॉरी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जबकि ऑल स्टेज होती हैं हमारी जो इस स्पोरोजोइट से लेकर के मीरोजोइट्स या ट्रोफोजोइट्स तक जो भी स्टेज होती है उनमें सभी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ह्यूमन बॉडी में होने वाले मलेरियल रिप्रोडक्शन का कौन सा टाइप, यानी कौन सा टाइप हमारे ह्यूमन बॉडी में होता है, तो इसका मोस्ट, मोस्ट आंसर हो, होगा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वह मॉस्किटो या मादा एनाफिलीज में देखने को मिलता है, यानी कि जो मादा एनाफिलीज है वो पिकअप करती है गैमेटोसाइट को, और गैमेटोसाइट को पिकअप करने के बाद उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और जैस और उसी से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके गैमेटोसाइट से स्पोरोजोइट्स का निर्माण करती है पुनः, यानी कि गैमेटोसाइट से निर्माण करेगी स्पोरोजोइट्स का पुनः।
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा। तो ऐसे ही ये प्रोसेस चलती रहती है। इसी वजह से, इसी वजह से हम जो पेशेंट यानी एक मलेरिया का पेशेंट आइडेंटिफाई हुआ हमें, तो उसी के पेरेंट्स या उसी के फैमिली मेंबर्स को हम अवॉइड करते हैं या उनकी सॉरी सर्वाइलेंस में हम पेशेंट को रखते हैं ताकि किसी और में ये मलेरिया की कंडीशन क्रिएट ना हो। एक कंडीशन रह गई थी हिप्नोजोइट्स। जो हिप्नोजोइट्स एक ऐसा प्रकार का साइकिल है या जो ऐसी प्रकार की एक सेल पर अटैक करता है ताकि इस हिप्नोजोइट्स होता है वह डायरेक्टली ब्लड में स्टार्टिंग में नहीं आता है। जो हिप्नोजोइट हो, होता है वो एक रिलैप्स कोज करता है। रिलैप्स यानी कि जैसा कि आज मलेरिया की कंडीशन कोज हो चुकी है, उसके बाद हम उसको ट्रीट भी कर दिया है। ट्रीट करने के बाद यानी कि two month, three month, four month या सिक्स मंथ के बाद में रीअकरेंस होता है मलेरिया का, जबकि हमें किसी भी प्रकार का कोई मॉस्किटो बाइट भी नहीं किया हो, किसी भी प्रकार के हम मॉस्किटो के कांटेक्ट में भी नहीं आए, उसके बाद भी अगर हमारे मलेरिया होता है तो उसका रीजन क्या है, उसका रीजन क्या है तो हमें मालूम होना चाहिए कि जो हिप्नोजोइट्स होता है, हिप्नोजोइट्स हमारे लीवर सेल में प्रेजेंट होता है, जो कि एक मीरोजोइट्स का ही एक पार्ट होता है। मीरोजोइट्स एक एक्टिव फॉर्म का है, एक्टिव फॉर्म का है मीरोजोइट्स, और जो हिप्नोजोइट्स होता है ये एक पैसिव फॉर्म में होता है, पैसिव। जैसे ही हिप्नोजोइट्स सॉरी हाँ हिप्नोजोइट्स अपने एक्टिव फॉर्म में आता है, उसी टाइम ये मीरोजोइट्स में कन्वर्ट होता है, और मीरोजोइट्स में कन्वर्ट होने के बाद पुनः ये अपनी साइकिल को सुचारू रूप से आगे बढ़ाने का काम करता है, और जिससे पुनः पेशेंट को मलेरिया देखने को मिलता है। तो I hope you understand this cycle of malarial cycle. अब आगे बात करते हैं हम इसी साइकिल को ब्रेक डाउन करना या इसी डिजीज को, मलेरियल डिजीज को प्रिवेंट किस प्रकार कर सकते हैं, कौन-कौन सी ड्रग्स हम इस मलेरियल कंडीशन में यूज करते हैं, उसके बारे में बात करते हैं one to one. Malarial drugs, malarial drugs के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट ड्रग्स होती है जिसमें फर्स्ट ड्रग है क्लोरोक्विन, Second quinine, artesunate, primaquine, mefloquine और डॉक्सीसाइक्लिन। ये ड्रग्स हैं जो हमें anti-malarial drugs के नाम से जानी जाती हैं। ये जो थ्री ड्रग्स होती हैं ये ब्लॉक करती हैं इरिथ्रोसाइटिक स्टेज को, इरिथ्रोसाइटिक स्टेज। प्राइमाक्विन होती है, ये प्रिवेंट करती है हमें प्रो रिलैप्स जो कंडीशन होती है, जो हिप्नोजोइट्स के द्वारा जो क्रिएट हो रही थी, यानी कि ईयरली सॉरी बाद में जो स्टेज आती है जिसमें पुनः मलेरिया रिकरेंस की कंडीशन हो रही थी, उसे प्रिवेंट करती है रिलैप्स फेज को। मोफ्लोक्विन और डॉक्सीसाइक्लिन ये एक प्रोफाइलैक्सिस ड्रग्स होती है। प्रोफाइलैक्सिस प्रोफाइलैक्सिस ड्रग्स मैफ्लोक्विन या डॉक्सीसाइक्लिन ड्रग्स होती हैं, ये प्रोफाइलैक्सिस ड्रग्स होती हैं। फर्स्ट ड्रग्स के बारे में बात करते हैं हम, क्लोरक्विन। क्लोरक्विन जो ड्रग्स होती है drugs of choice of malaria. जब मलेरिया की ड्रग्स ऑफ चॉइस होती है क्लोरक्विन होती है। यह ड्रग्स यानी क्लोरक्विन जब प्रेगनेंसी कंडीशन में मलेरिया कोज हो जाता है, यानी कि मलेरिया की condition in a pregnancy female में क्रिएट होने, होने के बाद जो हम उसको ड्रग्स देते हैं तो drugs of choice in pregnancy भी क्लोरक्विन ही होती है। Side effect, side effect chloroquine का जो साइड इफेक्ट होता है वो होता है ब्लाइंडनेस, यानी कि अंधापन क्रिएट करता है क्लोरक्विन, जो कि एक बुल्स आई मैकुलोपैथी, यानी कि जो हमारी आईज होती है उस आईज के जो साइज को इंक्रीज करता है, जैसे कि एक बुल यानी कि बैल के समान जो आईज होती है वह हमें देखने को मिलती है क्लोरक्विन मेडिसिन की टॉक्सिसिटी या साइड इफेक्ट में। नेक्स्ट बात करते हैं हम क्विनिन, यानी जो सेकंड ड्रग्स होती है क्विन, क्विनिन होती है, और ये ड्रग्स ऑफ चॉइस होती है क्लोरोक्विन रेसिस्टेंस मलेरिया, यानी कि हम जब क्लोरोक्विन देते हैं पेशेंट में, अगर उसके प्रति पेशेंट का जो मलेरिया या पेशेंट की जो बॉडी होती है रेसिस्टेंस हो जाती है, रेसिस्टेंस पावर अकरेंस होने के बाद हम उस पावर को या हम उस मलेरिया को ट्रीट करने के लिए एक ड्रग्स देते हैं जिसका नाम है क्विनिन।
क्विनिन जो डेराइड होती है, सिनकोना एक प्लांट होता है, सिनकोना प्लांट से जो क्विनिन होती है वह डेराइड करते हैं हम क्विनिन को, और जिस, जिससे जो साइड इफेक्ट क्रिएट होते हैं, यानी कि क्विनिन से जो साइड इफेक्ट होते हैं उन्हें हम कहते हैं सिनकोलिज्म। सिनकोलिज्म इसी वजह से कहते हैं कि जो सिनकोना जो प्लांट होता है उससे जो साइड इफेक्ट होते हैं तो उसी के नाम पर रखा गया है सिनकोलिज्म। इसका मेन साइड इफेक्ट होता है क्विनिन का साइड इफेक्ट होता है हाइपोग्लाइसेमिया। हाइपोग्लाइसेमिया की कंडीशन क्रिएट होती है क्विनिन की ड्रग्स के बाद। तो इसका मेन nursing जो रेस्पॉन्सिबिलिटी होता है, nursing रेस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि हमें जो डेक्सट्रोज होता है, डेक्सट्रोज की डेक्सट्रोज प्रोवाइड करवाते हैं पेशेंट में ताकि हाइपोग्लाइसेमिया को हम ट्रीट कर सकें। एक सेकंड बात होती है जो कि क्विनिन में देखने को मिलती है हमें, black, black water, black water fever. Black water fever हमें देखने को क्यों मिल, क्यों मिलता है, यानी ब्लैक वाटर फीवर हमें देखने को मिलता है कि जो आरबीसी होती है, आरबीसी होती है उसका हीमोलाइसिस होता है, हीमोलाइसिस, क्योंकि हीमोलाइसिस होने के बाद जो ब्लैक पिगमेंट निकलता है, यानी ब्लड के साथ जो ब्लड ओ सॉरी यूरिन के साथ जब ब्लड निकलता है तो हम उसे कहते हैं ब्लैक वाटर फीवर। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम primaquine. Primaquine it is given to prevent relapse, यानी जो रिलैप्स की कंडीशन होती है, जो आगे अकरेंस यानी इन फ्यूचर मलेरिया क्रिएट ना हो, इन फ्यूचर मलेरिया क्रिएट ना हो, उसे प्रिवेंट करने के लिए हम प्राइमाक्वीन ड्रग्स प्रोवाइड करवाते हैं। और इसका जो साइड इफेक्ट होता है वो होता है हीमोलाइसिस, हीमोलाइसिस, और ये डिस्ट्रॉय करती है जो हमें हमारे जो फ्री रेडिकल्स होते हैं जी सिक्स पी डी को, जी सिक्स पी डी को, यानी जिस पेशेंट में जी सिक्स पी डी की पहले से डेफिशिएंसी होती है उसी उसमें हम अवॉइड करते हैं प्राइमाक्वीन को। नेक्स्ट बात करते हैं आर्टिसुनेट, जो एक अपने आप में बहुत फेमस मेडिसिन होती है। Fasting acting strongest anti malarial drugs होती है। ये drug of choice falciparum plasmodium, यानी फैल्सीफेरम प्लाज्मोडियम जो प्रजाति होती है उसकी ए ड्रग ऑफ चॉइस होती है। और drugs of choice, choice in cerebral malaria, जो सेरिब्रल मलेरिया होता है उसकी भी ड्रग्स ऑफ चॉइस होती है आर्टिसुनेट मेडिसिन।
सम मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसके एमसीक्यू हैं उनके बारे में बात करते हैं हम। In India most common Plasmodium, यानी इंडिया में जो मोस्ट कॉमन प्लाज्मोडियम होता है वह कौन सा होता है? तो ऑप्शन है Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, Plasmodium ovale. तो इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर है प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम। कुछ बुक्स में प्लाज्मोडियम वाइवैक्स को भी माना जाता है, लेकिन इसका जो मोस्ट कॉमन इंडिया में जो इसकी स्पीसीज होती है वो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम होती है। तो इसका करेक्ट आंसर ए। नेक्स्ट बात करते हैं मोस्ट डेंजरियस प्लाज्मोडियम, यानी कि कौन सी स्पीसीज जो मोस्ट डेंजरियस होती है। इसका करेक्ट आंसर भी Plasmodium falciparum, C answer correct है। ये मोस्टली ये दोनों क्वेश्चन फर्स्ट और जो सेकंड क्वेश्चन बार बार आने वाले एग्जाम्स में या प्रीवियस जो एग्जामिनेशन हुए हैं उन्हें बार बार रिपीट हुए हैं इसी टॉपिक से। Which medicine are used in prophylaxis of malaria, यानी कौन सी मेडिसिन है जो प्रोफाइलैक्सिस ऑफ मलेरिया के कंडीशन में हम उसे यूज कर सकते हैं। प्रोफाइलैक्सिस की कंडीशन में हम यूज करते हैं इन मलेरिया में। तो इसका करेक्ट आंसर मैफ्लोक्विन या डॉक्सीसाइक्लिन, डी करेक्ट आंसर है। इसमें ऑप्शन तो है आर्टिसुनेट, क्लोरोक्विन, प्राइमाक्विन, मैफ्लोक्विन या डॉक्सीसाइक्लिन। तो इसका करेक्ट आंसर मैफ्लोक्विन या doxycycline. Thank you for watching this video. I hope you understand in this topic. और मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लासेस को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ताकि हम हमारी जो नई कोशिश, नई वीडियोस या नए टॉपिक जो ए विद एमसीक्यू एमसीक्यू के साथ हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंटों के पास पहुँचे। एंड मैं आपसे यही अनुरोध करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सफलता की ओर आप अग्रसर हों। Thank you, good morning, bye bye.